theoriesofmotivation में जो आज हम लोग थर्ड थ्योरी डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है herzberg two factor theory, यानी कि मोटिवेशन हाइजीन थ्योरी। अब देखिए, मोटिवेशन हाइजीन थ्योरी में जो दो चीज़ें मेन पढ़नी होती है उसमें एक होता है मोटिवेशन फैक्टर्स और एक होता है हाइजीन फैक्टर्स। मोटिवेशन फैक्टर्स से जो होता है एम्प्लॉयज़ को मोटिवेशन आता है, लेकिन हाइजीन फैक्टर से मोटिवेशन कुछ नहीं आता, लेकिन मोटिवेशन डाउन होने से हाइजीन फैक्टर बचा लेता है। अच्छा, हाइजीन फैक्टर को हम लोग सेकेंड वीडियो में कवर करेंगे, आज हम लोग मोटिवेशन फैक्टर को पढ़ेंगे। अचीवमेंट जो होता है यानी कि कोई उपलब्धि या फिर रिकग्निशन, मतलब आपकी अलग सी पहचान, या फिर काम खुद, या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी, या फिर तरक्की, ये सारी चीज़ें जो मिलती हैं किसी भी इंसान को या फिर किसी भी एम्प्लॉय को, तो वो मोटिवेटेड होता ही होता है। इसीलिए इनको मोटिवेशन फैक्टर्स कहा गया है, क्योंकि ये सारी चीज़ें एक जो एम्प्लॉय होता है उसके मोटिवेशन को बढ़ाने का काम करती हैं, घटाने का नहीं। Achievement, recognition, work itself, responsibility and advancement.